नमस्कार, वट इज़ क्रेडिट कार्ड? Credit card क्या होता है? क्रेडिट कार्ड से क्या होता है? क्रेडिट कार्ड नंबर क्या होता है? और क्रेडिट कार्ड के फायदे क्या-क्या हैं? अगर आप जानना चाहते हैं इन सवालों के जवाब तो इस वीडियो को देखिए आखिर तक और जीवन में काम आने वाली ऐसी ही जानकारियों को लगातार पाते रहने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अभी तुरंत। दोस्तों, क्रेडिट कार्ड प्लास्टिक का एक छोटा सा कार्ड होता है जिसे कोई बैंक या फिर कोई फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन अपने ग्राहक को इश्यू करता है। इस कार्ड से कार्ड होल्डर उधार खरीदारी कर सकता है। मतलब क्रेडिट कार्ड बैंक की ओर से मिलने वाली एक ऐसी सुविधा है जिसमें ग्राहक को पहले खरीदने और बाद में चुकाने की सहूलियत दी जाती है बैंक या फिर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन की तरफ से। क्रेडिट कार्ड से आप ऑनलाइन शॉपिंग भी कर सकते हैं और कुल क्रेडिट लिमिट का एक हिस्सा एटीएम से कैश भी निकाल सकते हैं। खास बात यह है कि क्रेडिट कार्ड हर किसी को जारी नहीं किया जाता। किसी को क्रेडिट कार्ड जारी करने से पहले पूरी पड़ताल बैंक की ओर से की जाती है। जब आप क्रेडिट कार्ड के लिए अप्लाई करते हैं तो पहले यह देखा जाता है कि आप कितना कमाते हैं, आपकी क्रेडिट हिस्ट्री कैसी है, कहीं ऐसा तो नहीं कि आपने पहले कोई लोन लिया था और लोन लेकर उसे चुकाया नहीं है। बैंक पहले यह सुनिश्चित कर लेना चाहता है कि जिसे वो क्रेडिट कार्ड जारी कर रहा है उसकी उधार चुकाने की क्षमता क्या है और वो उधार चुका भी पाएगा या नहीं। इसके लिए बैंक कस्टमर के सिबिल स्कोर की जांच करता है। अगर सिबिल स्कोर ठीक हो तो बैंक ग्राहक की सैलरी या फिर इनकम के मुताबिक लिमिट वाला क्रेडिट कार्ड जारी कर देता है। क्रेडिट कार्ड से खर्च करने की लिमिट भी तय होती है। ऐसा नहीं है कि आप क्रेडिट कार्ड से जितना चाहें उतनी खरीदारी कर लें। इसीलिए क्रेडिट कार्ड के लिए आपकी एनुअल इनकम बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाती है। ज़्यादा इनकम वाले और अच्छी क्रेडिट हिस्ट्री वाले जो लोग होते हैं उनको ज़्यादा लिमिट का क्रेडिट कार्ड बैंक की तरफ से ऑफर किया जाता है, दिया जाता है। जब आपको क्रेडिट कार्ड दे दिया जाता है तो उसके साथ एक नंबर भी आता है जो क्रेडिट कार्ड पर ही लिखा होता है, उभरा होता है। यह नंबर 16 या 15 डिजिट का होता है। जो credit card Visa, Mastercard या फिर अन्य पेमेंट नेटवर्क का हिस्सा है उसका नंबर 16 डिजिट का होता है, जबकि अमेरिकन एक्सप्रेस पेमेंट नेटवर्क का जो क्रेडिट कार्ड होता है उसका जो नंबर होता है वो 15 डिजिट का होता है।
देखिए, क्रेडिट कार्ड एक ऐसी चीज है जिसका समझदारी से इस्तेमाल किया जाए तो आप लगभग लगभग दो महीने तक के इंटरेस्ट फ्री पीरियड का फायदा उठा सकते हैं। यानी आप क्रेडिट कार्ड से खरीदारी कीजिए और पेमेंट कुछ दिन बाद कर दीजिए। इन दिनों के लिए आपको कोई भी ब्याज नहीं देना होगा। अब सवाल यह आता है कि ये दिन कितने हो सकते हैं। देखिए, ज्यादातर क्रेडिट कार्ड 50 से 60 दिन तक का ब्याज जो होता है उससे छूट देते हैं। अगर आपको क्रेडिट कार्ड का असली फायदा उठाना है तो आपको दो तारीखों का खास तौर पर ध्यान रखना होगा। इनमें पहली जो तारीख है वो होती है स्टेटमेंट डेट और जो दूसरी तारीख होती है वो होती है क्रेडिट कार्ड की पेमेंट ड्यू डेट। जब आप क्रेडिट कार्ड का इस्तेमाल करना शुरू करते हैं तो आपको हर महीने एक स्टेटमेंट भेजा जाता है। इस क्रेडिट कार्ड स्टेटमेंट में हर वो ट्रांजैक्शन होती है जो आपने पिछले एक महीने में की है, यानी जो चीज आपने क्रेडिट कार्ड से खरीदी है उसका ब्यौरा तारीख समेत क्रेडिट कार्ड स्टेटमेंट में होता है। इसी स्टेटमेंट पर लिखी होती है स्टेटमेंट डेट और payment due date. Statement date वो तारीख होती है जिस दिन स्टेटमेंट जारी हुई है और पेमेंट ड्यू डेट वो दिन जिस दिन तक आपको क्रेडिट कार्ड की पेमेंट का भुगतान कर देना है। मान लीजिए आपकी स्टेटमेंट डेट है दो तारीख और पेमेंट ड्यू डेट है 20 तारीख, तो आपको हर महीने की 20 तारीख तक अपने क्रेडिट कार्ड के बिल की पेमेंट कर देनी होगी। देखिए, समझदार वही है जो क्रेडिट कार्ड का इस्तेमाल भी करे और उसे ब्याज भी ना चुकाना पड़े। अगर आप स्टेटमेंट डेट से ठीक अगले दिन कुछ सामान खरीदते हैं तो आप क्रेडिट कार्ड के क्रेडिट का ज्यादा से ज्यादा फायदा उठा सकते हैं। अगर आपकी स्टेटमेंट डेट है 2 जनवरी और पेमेंट ड्यू डेट है 20 जनवरी, तो आपके लिए बेस्ट रहेगा कि आप क्रेडिट कार्ड का इस्तेमाल करें 3 जनवरी को, यानी कि स्टेटमेंट डेट के ठीक अगले दिन। अगर आप 3 जनवरी को क्रेडिट कार्ड यूज करेंगे तो आपके पास पेमेंट करने के लिए 20 फरवरी तक का वक्त रहेगा, यानी 3 जनवरी को की गई शॉपिंग का जो भुगतान है वो आपको उनचास दिन बाद 20 फरवरी को करना होगा। हालाँकि यहां पर यह ध्यान रखना भी जरूरी है कि आपको क्रेडिट कार्ड के बिल का भुगतान किसी भी सूरत में पेमेंट ड्यू डेट से पहले कर देना है, क्योंकि जब आप ड्यू डेट के बाद भुगतान करते हैं तो आपको आपके बिल के अमाउंट पर तगड़ा ब्याज देना पड़ता है और यह ब्याज लोन के ब्याज से भी महंगा पड़ता है।
क्रेडिट कार्ड के बिल पर आपको लगभग तीन से चार प्रतिशत ब्याज प्रति माह यानी पर मंथ देना पड़ता है। एक और खास बात है कि ड्यू डेट तक भुगतान ना करने पर आपकी ड्यू पेमेंट पर ब्याज उस तारीख से लगता है जब सामान खरीदा गया था। क्रेडिट कार्ड स्टेटमेंट में एक और नंबर होता है, यह होता है मिनिमम पेमेंट ड्यू। अगर आप ड्यू डेट तक पूरे बिल का भुगतान नहीं कर सकते तो मिनिमम पेमेंट जो ड्यू है उसका पेमेंट कर सकते हैं। हालाँकि ब्याज तो आपको इस सिचुएशन में भी देना ही होगा। तो क्रेडिट कार्ड का इस्तेमाल आपको बहुत सोच समझकर करना है। जरा सी भी लापरवाही से आपको फायदे के बजाय नुकसान हो सकता है। यहां पर एक बात और बता दूं कि आप क्रेडिट कार्ड का इस्तेमाल करके एटीएम से कैश भी निकाल सकते हैं। हालांकि जितना कैश आप निकाल पाएंगे इसकी लिमिट आपके क्रेडिट कार्ड की टोटल लिमिट से कम होती है और कैश निकालने पर आपको कई तरह के चार्ज भी देने पड़ते हैं। यानी क्रेडिट कार्ड से कैश निकालना क्रेडिट कार्ड से खरीदारी करने से भी ज्यादा महंगा पड़ता है। अब ये सारी बात जान लेने के बाद, इन तमाम पहलुओं को जान लेने के बाद आप क्रेडिट कार्ड इस्तेमाल तो कीजिए, लेकिन संभल कर।